मैं सुधीप आपको अपना चैनल सुधीप होममेट कोकिंग में स्वागत करता हूँ और आज हम बनाने वाले है पुठी माच भापा तो यहां पर हमने पुठी माच को ले लिया है और यहां पर है हल्दी, मास्टर सीर्ज, पाइट मास्टर सीर्ज, अध्रक, हरी मिर्च, सु करते हैं आप से अनुरुद है कि आप हमारे इस वीडियो का फूरा दखिएगा, स्किप मत करिए और अच्छा लगे तो लाइक और सब्स्क्राइब भी करिएगा, प्याज, रहसून, अध्रक, सुखी मिर्च, हरी मिर्च, थोड़ा वाइट मास्टर सीर्ज, इस तब का एक पेस्ट बना लेंगे, तो चलिए करते हैं, हाँ पर हमने इसका मिक्चर बना लिया है, हम अभी ये मिक्चर को फिश के साथ मिक्स कर दिया है, और थोड़ा नमक भी दिया है, और अभी थोड़ा हल्दी दे रहे हैं, और दंदराज लेवू, निम्बू, इसमें तिन कटी हुई हरी मिर्च मिला दिया, और अभी सरसो का तेल मिला रहे है, यहाँ पर प्रेशर कुकर में नीचे में थोड़ा सा पतिला रखा है, और पानी डाल के इसके उपर में हम ये टिफिन डाल देंगे, और ये स्टीम या भापा में ये खुक हो जाएगा, और इसको कावार करके प्रेशर कुगर्ट में हम लोग बनाएंगे, तो चलिए करते हैं, हमने अभी बैठा दिया है, और इसी स्टीम में कीन टू सीटी देने के लाद हम लोग उतार देंगे, और मैं आपको प्रेजन करके दिखाऊंगा, सीटी हो गया है, और अभी हम पुठी फिश भापा उतार देंगे, और आपको हम प्रेजन करता हूँ, पुठी माच भापा बनके तयार है, और अभी गैस ठंडा हो गया, तो हमने खोला है, और अभी आप में इसको बहार निकल के आपको पैजन करता हूँ, वीवर्स, तो हमारे ये स्टीम पुठी माच या फिर भापा माच बनके रेडी है, और हमने ये पहले भी बना के खाया बहुत ही टेस्टी होता है, तो आप भी इसे घर में ट्राइ कर सकते हैं, हमने आज दिखाने के लिए आप बनाया था, और आपको अच्छा लगे तो मे अगर आप मेरा इमाजन का लिंक को क्लिक करके समान करीते हैं, तो आपको बहुत डिस्काउंट मिलेगा, और अगर आप यूट्यूब वीडियो बनाते हैं, तो भी बहुत सारे प्रोडक्स हैं, जो आप वहां से देख सकते हैं, जो आप मैंने चॉइस करके रखा हैं, तो थैंक यू वीवर्स,